भारतीय सेना के ऊपर अभद्र टिप्पणी करना, सेना के लिए इस प्रकार के अपशब्दों का इस्तेमाल करना, महिला जनप्रतिनिधि जो उनके अध्यक्ष को हरा चुकी हों, उनके खिलाफ अभद्र टिप्पणी करना, अथवा स्वतंत्रता संग्राम में सम्मिलित साधारण हिंदुस्तानियों को कुत्ता कहना, ऐसा क्यों है कि कांग्रेस के नेताओं को लगता है कि इस प्रकार के निम्न वर्ग के शब्दों का इस्तेमाल कर, गाली देकर क्यों उन्हें लगता है कि गांधी खानदान खुश हो जाएगा? वो कौन सा कल्चर है जिसको गांधी खानदान ने सर्टिफाई किया है कांग्रेस में? प्रश्न ये उठता है, क्योंकि ये सारे बयान, चाहे महामहिम राष्ट्रपति की जी के खिलाफ अभद्र टिप्पणी हो, चाहे मेरे खिलाफ अभद्र टिप्पणी हो, चाहे नरेंद्र मोदी को मौत के घाट उतारने की बात हो, चाहे भारतीय सेना के खिलाफ टिप्पणी हो, ये सारी टिप्पणियाँ कांग्रेस के जितने भी नेता हैं वो सर्वसम्मति से कई टिप्पणियाँ तो गांधी खानदान की उपस्थिति में दी गई। तो ऐसा क्या है कि गांधी खानदान इस प्रकार के अभद्र व्यवहार को प्रोत्साहित करता है? मूलतः प्रश्न ये है कि क्या तरक्की गांधी खानदान तभी करने देगा जब आप इस प्रकार की भद्दी गालियाँ देंगे? अगर है तो ये गांधी खानदान के असली चरित्र का सही उजागर करने वाला एक अंश है।
लेकिन प्रश्न ये भी तो उठता है, जब उनसे बोला गया तो वो कह रहे हैं कि मैं मतलब ये बोलचाल की भाषा है।
देखिए, मैं बनारस को, हिंदुस्तान को और विशेषतः उत्तर भारत को जो लोग जानते हैं, हमारी संस्कृति, हमारी सभ्यता में महिला के प्रति अभद्र टिप्पणियाँ करना हमारे संस्कार का विषय नहीं है। उनके राजनीतिक संस्कार का ये दर्पण हो सकता है, लेकिन काशी का, मोक्षदायिनी का ये ना संस्कार है, ना ऐसे शब्द जो है हमारे कोई राजनीतिक या सांस्कृतिक या सामाजिक श्रृंगार का कोई वर्णन है अथवा उसका एक भाग है।
एक चीज बहुत ही क्लियर आज दिख रही है कि कांग्रेस किसी भी बात पे माफी मांगने के लिए या उनको नहीं लगता कि मैंने ऐसा कुछ कहा। मल्लिकार्जुन खड़गे जी भी जिस तरीके के उन्होंने बयान दिए,
मैं दोबारा कहती हूँ, अगर गांधी खानदान को पसंद है अभद्र भाषा, तो कोई भी कांग्रेसी जो ऐसी अभद्र भाषा का इस्तेमाल करता है वो माफी क्यों मांगेगा? उनको तो तमगा पाने के लिए गांधी खानदान से अगर ऐसी टिप्पणियाँ करके ही तमगा पाया जा सकता है तो ये विषय गांधी खानदान के संस्कारों का है। साधारण कांग्रेस का कार्यकर्ता तो छोड़ दीजिए, साधारण राजनीतिक कार्यकर्ता इस प्रकार की टिप्पणियाँ नहीं करते। तो ऐसा क्यों है कि आम कांग्रेस के कार्यकर्ता को लगता है कि सोनिया जी को, राहुल जी को ऐसी बातें भाएँगी? ऐसा क्या है उनके चरित्र के बारे में?
ये तो मैम मल्लिकार्जुन खड़गे जी की बात हो गई, लेकिन फिर वही एक प्रश्न बार बार दोहराने का।
मैं दोबारा कह रही हूँ, प्रश्न घूम फिर के उसी पे आता है।
जी। हम्म हम्म।
क्यों साधारण कांग्रेस के नेता या कार्यकर्ता को लगता है कि अगर अभद्र टिप्पणी करो महिला पे, मोदी को मौत के घाट उतारने की बात करो तो सोनिया जी खुश हो जाएँगी।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए।